नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel TheKnowledgePlaza में। तो जैसा कि आप लोग कमेंट कर रहे थे, बार-बार पूछ रहे थे रोज़ कि यूपी बोर्ड के ट्वेल्थ के एग्ज़ाम कैंसिल होंगे या नहीं, तो आप सभी लोगों को पता चल चुका होगा। हमने अपने ग्रुप में जैसे ही एग्ज़ाम कैंसिल हुए वैसे ही हमने अपना ग्रुप में आपको शेयर कर दिया था, तो आप सभी लोगों को पता चल गया होगा। अब आप लोगों के मन में केवल एक ही डाउट रह गया होगा कि हमारे जो एग्ज़ाम कैंसिल हुए हैं अब इसमें हमको नंबर कैसे मिलेंगे। तो आप भी अगर नंबर कैसे मिलेंगे ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहेंगे। और जो लोग चैनल पर पहली बार आए हुए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर देंगे, जिससे कि आप हमारे ऐसे ही वीडियो समय पर देख सकें। तो अब आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा सामने थंबनेल पे, यूपी में ऐसे मिलेंगे 10वीं और 12वीं के अंक। ठीक है, तो कैसे मिलेंगे यहाँ पे हम आपको बता दे रहे हैं, 10वीं और 12वीं के अंक आपको यहाँ पे कैसे मिलेंगे। तो उससे पहले आप लोग ये समझेंगे, आप लोगों को ये तो पता होगा टेंथ क्लास के जो है, टेंथ क्लास का जो आपका दो तीन दिन पहले ही कैंसिल हो गया था। तो अब टेंथ क्लास में कैसे नंबर मिलेंगे? टेंथ क्लास में यहाँ पे एक फार्मूला दिया गया है कि नाइन्थ में जिसके जितने नंबर आए थे, नाइन्थ क्लास में जिसके जितने नंबर थे वो, और इसमें प्लस करके आपके टेंथ में जो प्री बोर्ड हुआ है, टेंथ में जो प्री बोर्ड हुआ है, इन दोनों का औसत निकाला जाएगा। ठीक है, इन दोनों का औसत निकाल के और जितने नंबर आपके बन रहे होंगे वो आपको मिल जाएंगे। टेंथ क्लास वालों के लिए ये है। जैसे नाइन्थ क्लास में आपके मान लो कि 600 में से 300 नंबर थे, ठीक है, और आपके प्री बोर्ड जो हुआ था उसमें भी 600 में से 300 नंबर आ गए थे। ठीक है, तो अब इनका औसत निकाल लीजिए, 300 प्लस 300 अपॉन में 2, तो 600 अपॉन में 2 हो जाएगा। यहाँ पे 600 अपॉन में 2 तो कितना आ जाएगा आपका, 300 नंबर हो जाएगा। ठीक है, मतलब 50% आपके नंबर आ जाएंगे। ऐसे ही यहाँ पे आप लोग ट्वेल्थ के देख लेंगे, ट्वेल्थ के नंबर कैसे मिलेंगे। तो ट्वेल्थ के नंबर आपको किस बेसिस पर दिए जाएंगे, यहाँ पे आप लोग एग्रीकल्चर वाले हों या फिर पीसीएम वाले हों या फिर पीसीबी वाले हों, कोई भी हो, सबका यही रहेगा। जिसके ट्वेल्थ के लिए यहाँ पे हम लोग बता रहे हैं, अब आप लोग ध्यान से सुन लेंगे। ट्वेल्थ के लिए, ट्वेल्थ के लिए आपको टेंथ के नंबर जितने हैं आपके वो, ठीक है, टेंथ के नंबर आपके जितने आए थे वो प्लस करके जो आपके इलेवेंथ के अंक थे, ठीक है, इलेवेंथ के अंक थे वो, इन दोनों का औसत निकाला जाएगा। जितने आपके अंक होंगे इनका औसत निकाल के आपके ट्वेल्थ के नंबर आपकी मार्कशीट पर आ जाएंगे। जैसे इसमें भी एग्जांपल से हम समझते हैं, जैसे कोई लड़का है उसके टेंथ क्लास में 600 में से 400 नंबर आए थे, ठीक है, साढ़े चार सौ मान लो, साढ़े चार सौ नंबर आए थे 600 में से टेंथ क्लास में।
और उसके यहाँ पे इलेवेंथ में कितने आए, पाँच सौ में से, इलेवेंथ में पाँच सौ का आपका पूर्णांक होता है ना, तो पाँच सौ में से उसके साढ़े तीन सौ नंबर अगर आए थे तो अब इन दोनों का औसत निकालेंगे। औसत कैसे निकाला जाता है, जितनी संख्याएं में वो अपॉन में कर देंगे। जैसे एक टेंथ का है और एक इलेवेंथ का है, तो दो ही संख्याएं हैं हमारे पास, तो अपॉन में दो कर लो आप लोग। तो कितने नंबर आपके ट्वेल्थ में आ जाएंगे, तो ट्वेल्थ में यहाँ पे आपके आ जाएंगे साढ़े चार सौ और साढ़े तीन सौ आपके हो गए आठ सौ, ठीक है, आठ सौ अपॉन में दो, तो आपके चार सौ नंबर आ जाएंगे यहाँ पे, ठीक है, चार सौ नंबर आपके ट्वेल्थ में आ जाएंगे। तो ऐसे आपका ये चलेगा, ठीक है, ऐसे आपके नंबर पता चलेंगे। तो अब आप लोग सभी लोग पता कर लेंगे आपका रिजल्ट कैसा आने वाला है, ठीक है। और इसके बाद आपको बता दें कि हमारे इस चैनल पे आपकी इलेवेंथ और ट्वेल्थ की क्लासेस भी बहुत जल्दी शुरू होने वाली हैं। जो लोग अभी टेंथ या नाइन्थ में जो लोग हैं वो अगर वीडियो देख रहे हैं तो उन सभी लोगों की नाइन्थ से ट्वेल्थ तक की क्लासेस यहाँ पे शुरू होने वाली हैं, नाइन्थ से और ट्वेल्थ तक, ठीक है। अभी हमने अपना यहाँ पे कोर्स कराया था, आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। तो बहुत अच्छी तैयारी कराई थी लोगों को और ऐसे ही आगे भी कराते रहेंगे। तो जो लोग नाइन्थ से ट्वेल्थ के बीच में वीडियो देख रहे हैं वो लोग इसको सब्सक्राइब कर लेंगे। और जो एग्रीकल्चर वाले विशेष करके ध्यान देंगे, क्योंकि एग्रीकल्चर वाले छात्रों की क्लासेस यूट्यूब पे अभी तक किसी ने शुरू नहीं की हैं, वो हम लोग यहाँ पे शुरू करेंगे, ठीक है। एग्रीकल्चर के जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के छात्र हैं वो लोग अपना ये वीडियो अगर देख रहे हैं तो इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि बहुत जल्दी आपकी क्लासेस शुरू होंगी इलेवेंथ और ट्वेल्थ की, जिसमें पूरा आपका कोर्स कराया जाएगा। चलिए अब इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर देंगे, आपके जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं, फेसबुक पे भी, और जहाँ कहीं भी आप लोग जुड़े हैं, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे कि आपके नाइन्थ से ट्वेल्थ के छात्रों का कुछ भला हो सके, ठीक है। और एग्रीकल्चर वाले छात्रों का कुछ ज़्यादा ही भला होगा, क्योंकि इनकी क्लासेस अभी तक किसी चैनल पर नहीं चल रही हैं, वो हम अपने यहाँ पे शुरू करेंगे। आपका लास्ट तक जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।